तो सौगत है आपका मारे यूटूब चैनल पर आज किस वीडियो में राजस्थान पुलिस कॉंस्टेबल एक्जाम के लिए हम लोग करेंगे एक्सपेक्टेट पेपर जिसमें हम लोग इंपोर्टेंट को देखने बले हैं तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों वो कहाँ पर इस्तित है वो इस्तित है आपका option B उत्त्रा खन्ण में कुनैन का सबसे बड़ा उत्पादक देश जो है वो कौन सा है बहुँ जाएगा जाबा अगला है निमलिकित में से कौन सा सुमेलित नहीं है तो आपको गलत बला बताना है आप्सिन D बागी के तीन सहीं जैसे कि प्रारूप समिती, डाक्टर भीमरावा मेटकर, संचालन समिती, डाक्टर राजंदर प्रसाद और संग समिधान समिती, पंडेच जबाहर लाल नहरू अगला है नीती आयोग कैसी संस्था है? नीती आयोग संस्था है, ऑप्सिन D, गैर समिधानिक जम्मू कस्मीर भारस संग का एक मात्र ऐसा राजी है, जिसका अपना प्रथक समिधान है यह समिधान किस बर्स अंगी कार बाल लागू किया गया था? देखिए, यह कोश्चन पुराना हो चुका है और यह समिधान जो था बो हाट चुका आर्टिकल 370 और 35 से हाट चुका है ओके गैस, तो इसके हिसाब से आपका अंसर हो जाएगा ऑप्सिन D, उननीस सो सत्ता बन कितना हो जाएगा? उननीस सो सत्ता बन ब्रिटिस संसद ने भारतिय स्वधिन्ता अधिनियम कब पारित किया? तो ओप्सिन C, जुलाई उननीस सो सैंतालिस प्राण और दैहिक सोतंत्रता का सन्नच्छन समिधान के किस अनुच्छेद के तहत प्राप्त है? ओप्सिन D, अनुच्छेद 21 भारत में ब्लेक काटन, सोयल, निमलेकित में से किस नाम से जानी जाती है? ओप्सिन B, रेगुर जिपसम सरवादिक मात्रा में निमलेकित में से भारत के किस राज में पाया जाता है? ओप्सिन C, राजस्थान राज में पाया जाता है कहां पाया जाता है राजस्थान भारत में किस इस्थान पर देश का सबसे बड़ा और उबरक कारखाना इस्तित है Option C, गोरकपुर पालक के पत्ते किसके प्रबल सुरोत है Option B, आहरन इन में से कौन सा रोग, मच्छरों से होने बाला रोग जो है वो नहीं है Option D, गहेंगा, गहेंगा जो होता है वो आयोडीन की कमी से होता है और डेंगू बुकार, फाइले रियेसिस और मलेरिया ये मच्छर से होते है गाईज आपका अगला कोश्चन है संत्रे जो होते हैं वो किस के प्रबल सुरोत होते हैं देखिए बिटामिन के सुरोत होते हैं संत्रे जो होते हैं वो बिटामिन के प्रबल सुरोत होते हैं और इसमें कौन सा बिटामिन पाया जाता है बिटामिन सी और इसका केमिकल नेम क्या होता है एसकार्विक एसेड एसकार्विक आम लगाए सकते हैं या एसेड भी कह सकते हैं दूद के फटने पर कौन सा एसेड उत्पन होता है तो लेक्तिक एसेड अगला एट्स का आर्थ क्या होता है तो आप्सिंसी एक्वाइड इम्यून डिफिसियंसी सिंड्रोम भारत के प्रतीच चिन की आधार पट्टी परंकित सब्द सत्मेब जयते किसे से लिये गया है आप्सिंडी मुंड को पनिसाथ से असोग दुतिये के नाम से किसे जाना जाता है तो कनिस्क को दिल्ली में लहो इस्तम कौन लाया था तो कुतुवुद्दीन एवक भारत में जब पहली रेलगाडी भारती रेलगाडी सेवा का आरम हुआ तब भारत का गवर्नर जन्रल कौन था तो आप्सिंडी लाड डल हो जी भारती राष्टी कॉंग्रेस के प्रतम मुस्लिम अध्यच्छ कौन थे बदरुद्दीन तैयब जी देश बंदू के नाम से कौन बिख्यात थे आप्सिंडी चितरंजन दास कौन बिख्यात थे चितरंजन दास अगला है भारत में सरवादिक जैब बिवित्ता पाई जाती है आप्सिंडी सांत घाटी के रल में काजी रंगा राष्टरी ये बन जीब अभ्यारन में मुख्यता कौन सा जीब सन रच्छत है आप्सिंडी एक सींग बाला गैंडा भारत में सरवादय योजना के प्रमुक प्रस्ताबक कौन है आप्सिंडी जैप्रकास नारायान भारती अर्थ वेवस्ता में कोर सेक्टर क्या है तो ये हो जाएगा ओप्सिंडी लहो इसपात चवराहे पर मुड़ते समय साइकल सबार केंदर की ओर लगता है साइकल सबार पर केंदर की ओर क्या लगेगा ओप्सिंडी अभी केंदरिये बल सुईत प्रकास जब प्रिजमन से होकर गुजरता है तो जो बन सबसे कम बिचलित होता है बाए कौन सा है तो लाल या कह सकते हैं रेड निमलिकित में से कौन सी विद्धुचुमकी तरंग नहीं है आप्सन सी परासरब तरंगे कथक किस छेत्र का साश्तरी नत्य है तो ऑप्सन इई उत्तर भारत मडेर का किस खेल से संबन्दित है तो ऑप्सन डि फुटवाल से संबन्दित है अब करेंगे राजस्तान जीके के कोश्चन जिसमें पहला है राणा सांगा ने निम्न मेंसे किस लोधी सासक को पराज़त किया था ओप्सिन सी एब्राहिम लोधी अकबर ने मान सिंग को निम्न मेंसे किस नाम की उपादी दी थी तो फरजंद लेटिनेंट कर्नल जेम्स टॉड दौरा लेकित एनल्ज एंड एक्टिविटीज एक्टिकुटीज आफ राजस्तान पुस्तक में टॉड ने इसका दूसरा नाम दिया है ओप्सिने दी सेंट्रल एंड बेस्टर्न राजपूत स्टेटस आफ इंडिया राणा संगा का उत्तरा दिकारी तथा पुत्र जिसको बावर ने पराजप किया था निम्न मैंसे कौन था तो बिक्रमा देते हैं ओप्सिन सी बिक्रमा देते हैं शिरी सरस्ती पुस्तकाले जो अलभ्य एबं दुर्लव साहित का आप्रितम खजाना है ये कहां पर रिस्तित है ओप्सिन डी फतेपूर सीकर जैसल मेर में 1550 इसबी में बहां के सासक लूड कराण के समय अर्द साका हुआ क्योंकि इसमें ओप्सिन केसरिया तो हुआ किन्तु जोहर नहीं हुआ रस्सिक रतनावली के रचैता थे आप्सिन नागरी दास मीनाकारी की थेबा कला किस इस्थान से सम्मंदित है तो ये सम्मंदित है आप्सिन डी प्रताब गड़ 25 मार्च 1944 को संयुक्त राजस्थान में जिस रियासत का बिले हुआ बहर रियासत थी आप्सिन सी प्रताब गड़ राजस्थान में भवाई नाट के जनम दाता थे तो बागा जी राजस्थान में पत्रकारिता के भीसम पिता मा कौन है तो पंडित जहावर मल सर्मा मेबार प्रजा मंदल के इस्थापना किसके दोरा की गई आप्सिन ने मालिक किलाल बर्मा भारत के प्रथम सोतंत्रता अंदोलन में राजस्थान के राजाओं का ब्यवहार कैसा था आप्सिन भी राजस्थान के राजाओं ब्रिटिस सत्ता को बिद्रोईयों के दमन में पूर्ण सयोग दिया बप्पा राबल ने मेबार राज की इस्थापना कहां की थी तो चित्तोलगड रूख भायला का अर्थ क्या है तो ब्रच्छ मित्र भारत में एकमात्र टंगस्टन की खाने इस्तित है तो ओप्सन दी डेगा नाम है राजस्थान की अंतर राज्ट्रिय सीमा की लंबाई लगबा गए ओप्सन डी एक हजार सत्तर किलोमेटर जालोरबा बाडमेट जिलों तक पाहनी पहुंचने के लिए परियोजना का निर्माण किया जा रहा है तो ओप्सन इसका होजाएक ओप्सन भी नर्मदा नहर परियोजना खनीज तेल के भंडारों की द्रस्टी से राजस्थान का जो जिला महतपूर होता जा रहा है बहे जिला कौन सा है तो बाडमेर ओप्सन भी बाडमेर राजस्थान के किस छेत्र में सागाउन के बन पाए जाते हैं ओप्सन भी दच्छनी राजस्थान का सबसे पूर्वी जिला जो है वो कौन सा है अगला है राजस्थान के एक सहर में पीले पत्तर की खान है इस पत्तर को भी इसी सहर के नाम से जाना जाता है तो यह सहर कौन सा है अप्सथान है जैसल मेर राजस्थान राज का चेत्रफल लगवा कितना है अप्सथान बी 3.4 लाक बर्ग किलोमेटर राजस्थान के किस चेत्र में बिंद्य पठार विस्तार है अप्सथान बी दच्छनी पूरवः किस योजना के अंतरगत गर्ववती इस्त्रियों दूद पिलाने वाली माताओं और 6 साल से कम आयू के सिस्वों के स्वास्थे पोसा हार और सैच्छनिक सेवाओं की विवस्ता की जाती है राजस्थान सरकार केंद्र की साहता से इसकी क्रियान्विती करती है यह योजना बर्स 1988 से राजस्थान में भी सुरू की गई तो आप्सन ए बाल विकास योजना सेवा योजना राज में सामुदाइक जलोथान सिचाई कारिकरम किस परियोजना के अंतरगत सुरू किया गया है आप्सन भी क्रसी विकास परियोजना राजस्थान राज सहकारी डियरी फेडरेशन का मुख्य उद्देश क्या है आप्सन सी राज के उत्पाधकों को दूद का उच्चित मूल दिलवाना तथा बित्रण को सुगम बनाना राजस्थान स्टेट को आपरेटिप हाउसिंग सोसाइटी लिमिटेट का मुख्य कार क्या है आप्सन सी ग्रह निर्माण समतियों को दीर्ग कालिन रिन प्रदान करना अगला है राज्ज के सहरी एबं अर्द सहरी छेत्रों में सहकारिता के आधार पर लगू एबं कोटिर उद्योग को रिन प्रदान करता है तो आप्सन सी नागरिक सहकारी बैंक अगला कोशन क्या गहता है समग्र सहकारी विकास कारिकरम के अंतरगत समलित कौन से जिले हैं आपसेने सीकर जालोर और लाश्ट में बास बाड़ा राश्ट्री करसी और ग्रामीर बैंक नाबाड का छेत्री कारियाले राज में कहां पर स्थित है आपसेन डी जैपूर में स्थित है कहां पर है जैपूर राज के ग्रामीर छेत्रों में बालिका सिच्छा को बढ़ावा देने बाली योजना कौन सी है तो ये हो जाएगा आपसेन सी सरस्थोती योजना किसी तिथी से राजस्थान पंचायती राज अदिनियम 1994 संपूर्ण राज में लागू हुआ तो अप्सिन सी हो जाएगा 23 अप्रेल 1994 73 समिदान संसोधन के अनुसार बर्तमान में पंचायती राज संस्थाओं में अध्यच के कम से कम कितने पद महिलाओं के लिए आरच्छित किये गए हैं तो ये हो जाएगा एक आप्सिन है एक वटा तीन पद निम्न में से कौन सा परिसीमन आयोक द्वारा उनर गठित लोग सबाचेतर नहीं है आप्सिन बी टोंक सवाई माधोपुर राजस्थान से निर्वाचित बे सांसद जो लोग सबा अध्यच पर अध्यच पद पर निर्वाचित हुए थे आप्सिन डी बलराम जाखड राजस्थान में राज्य मानवा दिकार आयोक का गठन किस बर्स किया गया आप्सिन सी दो हजार में तिन कारोडी एवं फरासिया बीज फार्म क्रमसा कहां पर बेवस्तित है अलवर टोंक दान की अमन प्रजाती कब बोई जाती है आप्सिन ए मैई जून में बोई जाती है दान की अमन प्रजाती सरवादिक बेयर हाउस प्रदेश के किस जिले में हैं। आप्शन बी गंगा नगर गंगा नगर निमलिकित में से किस क्रांतिकारी ने पुलिस अधिकारी प्राणनाथ डोगरा पर गोली चलाई थी। आप्शन बी चुन्नी लाल सर्मा भारत छोड़ो अंदोलन का प्रचार डूंगर पुर रियासत में किसने किया था। आप्शन बी भोगी लाल पंडिया बिजे इस्तंब का निर्माड किसने करबाया था। आप्शन ने राणा कुम्भा राजस्तान में गांदी सेबा संग की साखा के संचालक कौन थे। तो आप्शन सी हरी भाव उपाद्ध्याय सबाई राम सिंग 1866 इस भी राजस्तान स्कूल आप आर्ट्स के स्थापना किसने की थी। आप्शन भी सबाई राम सिंग अगला है किस बर्ष म्रत्ष संग का प्रसाशन राजस्तान को इस्थानांत्रित करने का निर्णाय किया गया तो बर्ष 1949 में निम्ण में किस तिथी को बर्ष प्रतिपदा मनाया जाता है आप्शन डी चैत्र सुकल एकम नाथ संप्रदाय की कद्धी कहा पर इस्थित है तो अप्शन जोद पूर में इस्थित है कहा पर है जोद पूर गीत गोविन चित्र किस सैली से सम्बन देत है तो अप्शन इ मेबाड सैली से सम्बन देत है गोकुल लाल असाबा ने किस आंदोलन में सक्रिय रूप से हिस्सा लिया था तो नमक सत्यागरा है राग मंजरी रचना है तो पुंडरीक विठल निमलिकित में से कौन राजस्थान का प्रसिद्ध पखावज बादक है तो पंडित पुरुसोत्तम दास किस दुर्ग को मयूर धोजगण कहा जाता है तो महरानगाण दुर्ग नैनसी री खेयात की भासा है आप्सने राजस्थानी राजस्थान के दच्छनी पूर्वी पठारी भाग निम्लिकित मेंसे किसके उपविवाग या लगू परदेश है तो बिंदन कागार दक्कन का लाबा बठार राज कब है जिला जिसकी सीमाई किसी अन राजसे नहीं मिलती तो राजसमंद कौन सा हो जाएगा राजसमंद निम्लिकित मेंसे कौन चितोल गढ़ का सीमा बढ़ती जिला समू है आपसने प्रताप गढ़, डैपुर, कोटा, भूंदी, भील बाढ़ा सरवादिक उंची परवा चोटी है तो गुरू सिकर राजस्थान राज में भोरट का पठार इस्तित है आपसन भी कुंबल गढ़ एबं गोगुंदा के बीच में और आज का लास्ट है नागवर इस्तित डेगाना भाकरी निम्न उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है तो टंगस्टन के लिए तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही अगर आपको पस्तन दाए तो वीडियो को लाइक करें सेर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें थैंक्यू